फरहत इश्टियाक कहती हैं, काम्याबी सिर्फ जुकने से ही नहीं मिलती, कभी कभी आपको सर उठाना पड़ता है अपने हक के लिए कोई आपकी परवाह करता है, आप किसी के लिए बहुत आहम हैं, ये एहसास कितना दिल को खुशी बख्षने वाला एहसास होता है किसी और से नफरत करते हुए जिन्दगी बड़ी सहूलत से गुजर जाती है, मगर खुद अपने आप से नफरत करते हुए, किस तरह जिन्दा रहा जा सकता है अगर आप दुनिया में काम्याब होना चाहते हैं, तो पहले नाकामी का इस्तक्बाल करने का होसला पैदा करें जो जाने वाले से इबरत हासल नहीं करता, वो आने वाले के लिए इबरत बन जाता है ऐसे लोगों को अपनी तरजिहात में कभी शामिल ना करें, जो आपको तब मुयसर हों, जब उन्हें कोई और मुयसर ना हो मायूस वो होता है जो अल्लह पर यकीन नहीं रखता और महरूम वो होता है जो अल्लह की नेमतों का शुकर अदा नहीं करता कुछ इलफाज, महज इलफाज नहीं होते, वो कैफियत होती है, समझ तब ही आती है, जब खुद आप पे गुजरती है खुद को एक हजार थपड मारना, इजहारे मोहबत करने से बेहतर है